पारशिवनी nagpur मार्गों पर अमन सभागृह के सामने का मुख्य मार्ग की खुदाई कर वहां से पीने के पानी के लिए पाइप डाला गया, पर जहां रास्ते की खुदाई का काम हाल ही में किया गया था, पर खुदाई की जगह पर ना तो मिट्टी डाली गई और ना ही उसे भरा गया। इस वजह से इस मुख्य मार्ग से गुजरने वाले छोटे बड़े वाहन चालक रास्ते पर पड़े गड्ढे में जाकर दुर्घटनाग्रस्त होने की घटनाएं लगातार हो रही हैं, जिसमें अनेकों छोटे बड़े वाहन चालक घायल हुए हैं। वहीं मंगलवार की सुबह इसी स्थल पर दो मोटरसाइकिल के बीच भिड़ंत होने से दो पहिया सवार समीर घायल होने की घटना हुई है। नियम के अनुसार जहां खुदाई का काम किया गया था, वहां पर तुरंत दुरुस्ती करना जरूरी होने के बावजूद अधिकारियों ने आधा अधूरा काम कर छोड़ दिया। वहां पर बड़े-बड़े काले पत्थर रास्ते में बिखेर दिए, जिससे यहां से आने जाने वाहन सवारों को दुर्घटनाग्रस्त होने की नौबत आन पड़ी है। बावजूद अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं देने के लिए तत्पर नहीं होने की वजह से लोगों की जान गंवाने की नौबत इन अधिकारियों की वजह से आई है। शहर में नहीं अधिकारियों का ध्यान, जहां तहां अव्यवस्था का आलम होने के बावजूद अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं देने से मुसीबतों का मुकाबला आम जनता को करना पड़ रहा है, जिसमें अनेकों दुर्घटनाएं आए दिन होने से आम नागरिक परेशानी का मुकाबला कर रहे हैं। पारशिवनी nagpur मुख्य मार्ग पर जगह-जगह रास्ते पर बड़े-बड़े दरार पड़े होने के बावजूद संबंधित विभाग के अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से रात में वाहन चालकों को बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है। करोड़ों रुपए रास्ता बनाने के लिए उपलब्ध होने के बावजूद घटिया निर्माण कार्य किया गया। इसी वजह से मुख्य मार्ग पर निर्माण कार्य पूरा होते ही रास्तों में दरारें पड़ना शुरू हो जाती है, जिससे इस रास्ते में चलना, वाहन चलाना बड़ी मुश्किल का काम हो गया है। संबंधित अधिकारी जानबूझकर इस समस्या की ओर ध्यान नहीं देने से आज सभी को मुसीबतों का मुकाबला करना पड़ रहा है। वहीं घटना की जानकारी नगर सेवक दीपक शिवरकर, समाज सेवक संजय कुंभलकर, पत्रकार रुपेश खंडारे, पद्माकर ठाकरे, वासुदेव आमले, सचिन आमले, नितिन पड़वेलकर ने रास्ते में पड़े बिखरे पत्थर को खुद ही हटाकर वाहन चालकों के लिए रास्ता आवागमन के लिए सुलभ करने में सहायता की। लापरवाह अधिकारी पर तुरंत कार्रवाई करने की मांग और वहीं दुर्घटनाग्रस्त युवक को प्रशासन की ओर से आर्थिक सहायता दी जाने की मांग नगरवासियों की ओर से की जा रही है। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।